Hello friends, welcome to my youtube channel Times Education. मेरा नाम है नंदिनी सिंह। discuss करेंगे आज के वीडियो में इंडियन indian national movement के पार्ट टू को। लास्ट वीडियो में हमने indian national movement के पार्ट वन को discuss किया था और उसी के क्वेश्चन आंसर सेशन को discuss किया था। इस वीडियो में हम उसी के आगे पार्ट जो टू है वो discuss करेंगे। जो indian national movement है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन 1905 से लेकर 1920। लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि बंगाल का विभाजन स्टार्ट हो गया था, तो 16 अक्टूबर 1950 को बंगाल का जो विभाजन है वो प्रभावी हो गया। और जो लॉर्ड कर्जन था उसने क्या किया, बंगाल का विभाजन उसने शुरू किया। उसने कहा कि हमें प्रशासनिक सुविधा के लिए बंगाल का विभाजन करना है, और लेकिन ऐसा नहीं था, उसने केवल ये मात्र एक बहाना बनाया था। और जबकि जो कर्जन था वो फूट डालो और राज करो की नीति अपना रहा था और धर्म के आधार पर विभाजन उसने शुरू कर दिया। तो लेकिन क्या था, जबकि रियल रीजन जो था वो बंगाल बंगाल विभाजन का वो कांग्रेस की ताकत को कम करना था। तो अब क्या होगा, इसमें क्या हुआ था कि जो नरम गरमपंथी के नेता थे उन्होंने नरमपंथियों पर आरोप लगाया कि ये जो नरमपंथी के नेता हैं वो पॉलिटिक्स ऑफ प्रेयर्स, भीख की नीति या फिर निवेदन की राजनीति अपनाते हैं। तो ये उन्होंने आरोप लगाया। और धीरे धीरे क्या होगा कि जो गर्मपंथी के नेता होंगे और नरमपंथी के नेता, उनके बीच में दरार बढ़ने लगेगी, दरार पड़ जाएगी और धीरे धीरे दरार क्या होगी, बढ़ने लगेगी। अब जब बंगाल का विभाजन जो है वो स्टार्ट हो गया, प्रभावी हो गया था, तो कांग्रेस जो थी उसने क्या किया, बंगाल विभाजन के विरोध में एक आंदोलन शुरू किया जिसको स्वदेशी आंदोलन के नाम से जाना गया। ये जो आंदोलन है स्वदेशी आंदोलन, वो शुरू तो हुआ था बंगाल से, लेकिन क्या हुआ, धीरे धीरे यह आंदोलन जो था वो संपूर्ण भारत में फैल गया। तो इसके कुछ लीडर्स भी हुए। दिल्ली में जो स्वदेशी आंदोलन का लीडर था वो सैयद हैदर रजा था, और मद्रास में जो स्वदेशी आंदोलन का जो लीडर थे वो चिदम्बरई चिदम्बरम पिल्लई थे। और आंध्र में क्या था कि वंदे मातरम आंदोलन चलाया जा रहा था और जो वंदे मातरम जो था वो थीम सॉन्ग बन गया। इसी समय क्या था कि रविंद्रनाथ टैगोर ने आमार सोनार बंगला लिखी थी, जो इस टाइम पे क्या है, बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत है। आमार सोनार बंगला जो है वो आज की डेट पे बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत है। और इसी सम, इसी समय भारतीय स्वदेशी कला में जो अवनींद्रनाथ टैगोर थे उन्होंने देसी कला शुरू की। मतलब जो हम लोगों ने छोड़ दिए थे, जो कलर्स वगैरह यूज करने, जो देसी कला में, उनका यूज होना फिर से स्टार्ट हो गया। इसी पे क्या हुए कि इंडिजीनस स्कूल खोले गए। क्या था, शांति निकेतन की तर्ज पे बहुत सारे इंडिजीनस स्कूल खोल खोले गए। इंडिजीनस स्कूल का मतलब है भारतीय स्वदेशी कला का फिर से मतलब शुरू होना। और जो इस अब यहाँ तक क्या था कि जो गरमपंथी के नेता और नरमपंथियों में जो झगड़ा था उनका चरम पर पहुँच गया और इतना बढ़ गया कि 1907 में सूरत अधिवेशन हुआ, जिससे क्या हुआ, कांग्रेस का विभाजन हो गया। तो अगर आपसे ऐसा पूछा जाए कि कांग्रेस का विभाजन जो है वो किस अधिवेशन में हुआ, तो वो 1907 सूरत अधिवेशन में हुआ था। तो सूरत अधिवेशन के जो अध्यक्ष थे वो रास बिहारी घोष थे। यहाँ पे एक है रास बिहारी बोस जो कि एक क्रांतिकारी थी, लेकिन जो सूरत अधिवेशन के अध्यक्ष हैं वो है घोष। ये आप को याद रखना है, एग्जाम में काफ़ी बार कंफ्यूज हो जाते हैं। एग्जामिनर जो होता है वो दोनों ऑप्शन देता है, रास बिहारी घोष और रास बिहारी बोस। तो ये हमें याद रखना है कि 1907 जो सूरत अधिवेशन था इसके जो अध्यक्ष थे वो घोष, रास बिहारी घोष थे। अब क्वेश्चन एक ऐसे भी पूछा जा सकता है कि जो रिपोर्टर था जिसने सूरत अधिवेशन को रिकॉर्ड किया था वो रिपोर्टर का नाम क्या था, तो वो कौन सा था, डब्ल्यू एच नेविंसन, जिसने पूरे सूरत अधिवेशन को रिकॉर्ड किया था। यहाँ फिर से देख लेते हैं कि नरमपंथी क्या थे, ये लोग संवैधानिक कार्य करते थे और गरमपंथी के नेता जो थे वो क्या थे, दबाव की राजनीति को अपनाते थे। इसीलिए क्या होता है कि गरमपंथी के जो नेता है वो नरमपंथी पर आरोप लगाते हैं कि आप लोग भीख की राजनीति या निवेदन की राजनीति को अपनाते हैं। इस तरीके से ये लोग आरोप लगाएंगे। तो जैसे ही सूरत अधिवेशन हुआ उसके बाद क्या हुआ, सरकार क्या करेगी, सरकार को एक मौका मिल गया तो सरकार क्या करेगी, ना ही गरमपंथी के लोगों की बात सुनेगी ना ही नरमपंथियों की बात सुनेगी। तो जो गरमपंथी के नेता थे, तीन नेता थे, लाल बाल पाल, इनमें से क्या होगा, लाला लाजपत राय को जाना पड़ गया अमेरिका, तो उनको अमेरिका भेज दिया गया। और बाल गंगाधर तिलक को मांडले जेल जो कि बर्मा में है वहां पे भेज दिया गया। ये चार पांच साल जेल में ही रहेंगे। और जो बिपिन चंद्र पाल थे वो क्या हुआ, अंडरग्राउंड हो गए। और नरमपंथी के लोगों के को सरकार ने वैसे ही अनसुना कर दिया था, वैसे तो वो दोनों की बात ही नहीं सुनना चाहती थी। तो यहाँ पे ये तीन को मोस्टली जो गरमपंथी के नेता थे उनके साथ ये व्यवहार किया गया, और जो नरमपंथी के लोग थे उनको क्या किया, सरकार ने अनसुना कर दिया। और फिर क्या हुआ कि अब 1906 में ढाका में मुस्लिम लीग बनाई जाएगी, और उस टाइम ढाका के जो नवाब थे वो कौन थे, सलीमुल्लाह, और जो संस्थापक थे मुस्लिम लीग के वो कौन थे, आगा खान। आगा खान मुस्लिम लीग के संस्थापक थे। दिसंबर 1915 में कांग्रेस के पुनर्गठन का निर्णय लिया गया और 1916 में लखनऊ कॉन्फ्रेंस हुआ और कौन और कांग्रेस का क्या हुआ, पुनर्गठन हो गया। यहाँ पे एक चीज़ याद रखनी है कि जो पुनर्गठन का निर्णय है वो 1915 दिसंबर 1915 में लिया गया, जबकि कांग्रेस का पुनर्गठन जो है वो 1916 लखनऊ कॉन्फ्रेंस में हुआ। ये दो अलग अलग क्वेश्चन है, आप नोट करते जाइए।
नेक्स्ट इसमें देखते हैं कि कांग्रेस का जो पुनर्गठन है वो लखनऊ अधिवेशन में हुआ था। और इस टाइम पे जो जब ये मुस्लिम लीग बनाई गई थी तो मुस्लिम लीग क्या करती थी, ये बंगाल विभाजन का सपोर्ट करती थी, क्योंकि मुस्लिम लीग जो थी वो हमेशा से चाहती थी कि मुसलमानों का अलग एक देश होना चाहिए। तो वो मुस्लिम लीग जो है वो बंगाल का विभाजन जो हो रहा था उसका जो है वो सपोर्ट करेगी। तो 1916 में ही कांग्रेस और मुस्लिम लीग में समझौता हुआ जो कि लखनऊ अधिवेशन में हुआ, इसीलिए इसको लखनऊ समझौता के नाम से ही जाना जाता है। यहाँ पे तीन चार चीज़ें हैं ये जो अलग अलग है। दिसंबर 1915 में कांग्रेस का पुनर्गठन का निर्णय लिया गया, जबकि 1916 में लखनऊ कॉन्फ्रेंस हुआ और उसी में कांग्रेस का क्या हुआ, पुनर्गठन हो गया। और 1916 में ही कांग्रेस और मुस्लिम लीग में समझौता हुआ, जिसे लखनऊ समझौता के नाम से जाना जाता है। लखनऊ में जो कांग्रेस का पुनर्गठन हुआ था उसका जो क्रेडिट है वो बाल गंगाधर तिलक को जाता है। बाल गंगाधर तिलक जो कि जिनको मांडले जेल भेज दिया गया था, लेकिन कुछ टाइम के बाद क्या हुआ, उन्हें छोड़ दिया गया था। तो वो क्या हुआ थे, लखनऊ में कांग्रेस के पुनर्गठन में क्या हुए थे, शामिल हुए थे। तो उनका क्रेडिट जो है लखनऊ में कांग्रेस के पुनर्गठन का वो बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट को जाता है। और जो उनका श्रेय जो है वो मोहम्मद अली जिन्ना को भी दिया जाता है। जो बाल गंगाधर तिलक, एनी बेसेंट और मोहम्मद अली जिन्ना, इन तीनों को ही लखनऊ समझौता और कांग्रेस के पुनर्गठन का क्रेडिट दिया जाता है। लखनऊ अधिवेशन 1916, जो लखनऊ अधिवेशन 1916 हुआ था उसके जो अध्यक्ष थे वो अंबिका चरण मजूमदार थे। और इसी समय क्या था, कांग्रेस की जो लीडर थी सरोजनी नायडू, इनने क्या कहा था, जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का राजदूत कहा था। कांग्रेस की लीडर थी सरोजनी नायडू, इन्हीं ने जिन्ना को एक उपाधि दी थी, हिंदू मुस्लिम एकता की उपाधि। और 1916 में कलकत्ता अधिवेशन के अध्यक्ष जो थी वो एनी बेसेंट बनी थी, जो कि first women president of Congress थी। और 1916 में ही एक आंदोलन शुरू हुआ, होम रूल मूवमेंट, जो कि सेल्फ रूलिंग था। और होम रूल मूवमेंट के जो लीडर थे वो बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट थे। लेकिन जो होम रूल मूवमेंट है वो फेल हो गया, क्योंकि इस टाइम तक जो था वो सेकंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो गया था, इसीलिए जो था वो home home rule movement fail हो गया था। तो ये था पार्ट सेकंड, जिसमें 1905 से लेकर 1920 तक का देखा। नेक्स्ट वीडियो में हम part three indian national movement का पार्ट थ्री देखेंगे। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। जो भी सजेशन हो वो कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.